अट्ठासी हजार संतों का एक बहुत बड़ा पावन संकल्प नैमिषारण्य में यज्ञ के रूप में प्रकट हुआ। सारे देश के महात्मा इकट्ठे हुए, एक यज्ञ करने का संकल्प ले लिया है कि नैमिषारण्य में बैठकर यज्ञ करेंगे। यज्ञ संकल्पात्मक यज्ञ है, क्योंकि सहस्त्रम सत्र मासत, यज्ञ का संकल्प एक हजार वर्ष तक का है। जैसे हम लोगों ने संकल्प किया ना कि सात दिन कथा सुनेंगे, वहां महात्माओं को एक हजार वर्ष का संकल्प हुआ, एक हजार वर्ष तक यज्ञ करेंगे। तो किसी भी शुभ कार्य को प्रारंभ करने से पहले संकल्प लेना पड़ता है, बिना संकल्प के फल नहीं मिलता। हम आप लोग यहां पर बैठे ना, तो यहां पर बैठे हो भागवत कथा सुनने के लिए। सात दिन तक जिस श्रीमद् भागवत की कथा सुनने के लिए आप बैठे हो, उसको सुनने से पहले संकल्प करिएगा, नहीं तो पूर्णाहुति के बाद फिर इसका फल मिलेगा नहीं। यदि संकल्प आज नहीं करोगे तो आठवें दिन जो हवन होगा ना, हवन के बाद इसका फल नहीं मिलता। तो पहले ही दिन किसी कार्य को करने से पहले संकल्प कर लीजिए, मन में संकल्प, मानसिक संकल्प कर लीजिए कि हमें इस श्रीमद् भागवत की कथा को सुनकर के प्राप्त क्या करना है। जिसको जो चाहिए वो मांग लीजिएगा, आज मन में संकल्प कर लीजिएगा, आठवें दिन वो मिल जाएगा। लेकिन हां, इतना जरूर सावधान रहिएगा कि श्रीमद् भागवत कथा को सुनकर के मांगना क्या है, ये जरूर सोच विचार लीजिएगा। आज तो हम कुछ नहीं कहेंगे कि कथा सुनकर के क्या मांगो, आज आप लोग अपनी इच्छा से जो मांगना हो मांग लीजिए, क्योंकि ये कल्प वृक्ष है। यम यम चिंतयते कामम तम तम प्राप्नोति निश्चितम। दुर्गा सप्तशती में कहा, आशीर्वाद दिया जाता है कि मन में जिस जिस वस्तु की कामना आप करोगे यहां बैठ करके, तम तम प्राप्नोति निश्चितम, वो वो वस्तु आपको आपके जीवन में जरूर प्राप्त होगी, मिलेगा। तो कल्प वृक्ष है, कमी कुछ नहीं है। लेकिन आज आप लोग अपने मन से मांग लीजिए। अब हम किसी दिन की कथा में आपको फिर बताएंगे कि श्रीमद् भागवत की कथा को सुनने से पहले क्या संकल्प करना चाहिए। आज तो स्वयं विवेक से आप मांग लीजिए, मन में जो चाहिए तो मिलेगा, पर भागवत की कथा में बैठ करके मांगना क्या चाहिए यह भी किसी दिन और बुद्धि आपकी स्थिर होगी तब उस बात का हम वर्णन करेंगे, क्या श्रीमद् भागवत कथा का फल है।
अट्ठासी हजार महात्माओं का क्रम प्रकट हुआ। सूत नाम के एक महात्मा का आगमन हुआ। सूत जी को देख करके बड़े प्रसन्न हुए। नैमिषे सूतमासीनो अभिवाद्य महामतिम कथामृत रसास्वादः कुशलः शौनको ब्रवीत। बड़ी सुंदर परंपरा है। नैमिषारण्य में अट्ठासी हजार संत एकत्रित हैं, शौनकादिक ऋषि, और उन संतों के परिप्रेक्ष्य में एक सूत नाम के महात्मा भी आए। दोनों ही बातें बड़ी अद्भुत संयोग हुआ है। देखिए, सूत सूत कौन है? सूत शब्द का मतलब होता है सूते भागवत कथाम वर्णयति असौ सूतः, अर्थात जो श्रीमद् भागवत की कथा को बहुत अच्छे ढंग से प्रस्तुत करे उसे सूत की उपाधि। सूत किसी का नाम नहीं है, सूत उपाधि है। पिता और पुत्र दोनों को सूत की उपाधि मिली हुई है। यहां भी जिस सूत का हम प्रसंग सुन रहे हैं ना, इनका नाम है उग्रश्रवा नाम के महात्मा हैं, इनको सूत की उपाधि मिली हुई है। इनके पिता, उनको भी सूत कहा जाता था, उनका नाम था रोमहर्षण। रोमहर्षण नाम इसलिए पड़ा था कि जब वो कथा वाचन करना प्रारंभ करते थे, जब वो कथा सुनाना प्रारंभ किया करते थे, तो श्रोताओं के शरीर का एक एक रोआ हर्षित हो जाता था, एक एक रोआ रोमांचित हो जाता था, इसलिए रोमहर्षण नाम था। सारे रोए रोए से जीव हर्षित हो जाता था। जब प्रसन्नता की अतिरेक होती ना, प्रसन्नता की स्थिति, प्रसन्नता जब बहुत अधिक स्थिति में पहुंच जाती है, तो मानस में तुलसीदास जी ने बड़ा अच्छा उदाहरण दिया कि शरीर जो है पनस फल जैसे पुलकित होता है। पनस फल समझते हैं? संस्कृत में पनस फल किसको बोलते हैं जानते हो आप? पर नाम नया लग रहा है, है बहुत पुराना। कटहल जानते हैं ना? कटहल को पनस फल बोलते हैं। कटहल की सब्जी बड़ी बढ़िया बनती है। कटहल में देखिए एक पूरे शरीर में कांटे निकले रहते हैं। तो जब भक्ति में जीव का शरीर पुलकित होता है तो उसका शरीर भी पनस फल जैसा पुलकित हो जाता है, अर्थात शरीर का एक एक रोआ रोमांचित होता है। तो जब ये कथा सुनाते थे तो भक्त लोग इतने आनंदित होते थे, इसलिए उनको रोमहर्षण कहा गया। उनके पुत्र हैं उग्रश्रवा, ये भी बहुत बढ़िया कथा सुनाते हैं। सूत जी महाराज का आगमन हुआ कथा सुनाने के लिए, और कथा सुनने वाले कथा मित्र सास्वाद कुशलः शौनकः अब्रवीत। कथा रूपी अमृत का रसास्वादन करने में बड़े कुशल हैं ये शौनकादिक ऋषि। कितना बढ़िया संयोग बना कि जो कथा सुनाने बैठा है वो भी बड़ा कुशल है, सूत है, वो बहुत बढ़िया कथा सुनाता है, और जो कथा सुनने बैठे हैं वो भी कथा अमृत रसास्वाद कुशल है, कथा रूपी अमृत का रसास्वादन करने में बड़े कुशल हैं। अब इतना बड़ा संयोग बन जाए तो फिर कितना आनंद हो जाए। सुनने वाला भी कुशल हो और सुनाने वाला भी कुशल हो तो कथा का आनंद आता है। दोनों पक्ष बराबर हो ना तो आनंद आता है। एक पक्ष कमजोर हो गया तो फिर दूसरा पक्ष अपने आप कमजोर हो जाता है, फिर आनंद नहीं रह जाता। तो यहां सुनने और सुनाने वाले दोनों ही बड़े कुशल हैं, तभी कथा का आनंद आएगा। अब देखिए यहां भी हमारी परंपरा जो प्रारंभ हुई थी ना अपने हरिहर धाम से, वो परंपरा आज इस रूप में फलीभूत हो रही है। वहां तो बीज डाला गया था, अब बीज का अंकुरण यहां ढेरा में हुआ। वहां बीज डाला, अंकुरण यहां हुआ। अब फल कहां होगा वो अलग बात है, फल की अभी बात नहीं करेंगे। फल तो जब पेड़ बड़ा होगा तो फल होंगे, पर अब ये अंकुरण है उस बीज का। वहां भी छोटे भैया ने कथा श्रवण करने का संकल्प लिया था, बड़ी निष्ठा से कथा सुनी थी। आज अब दूसरा संयोग है, बड़े भैया कथा सुनने बैठे हैं आज। अब इनका भी संकल्प बड़ा पावन है, तो वहां भी कथा का आनंद हुआ था, यहां भी कथा का आनंद होगा, क्योंकि कथा सुनने में ये भी बड़े कुशल हैं। अब भैया तो कुशल थे ही, तब आनंद तभी आता है। तो कथा मित्र सास्वाद कुशल है शौनक अब्रवीत। कथा रूपी अमृत का रसास्वादन करने में जो कुशल हैं, ऐसे अठासी हजार संत महात्माओं ने सूत जी महाराज से अपने जीवन की जिज्ञासा को प्रकट किया। प्रभु अज्ञान ध्वांत विध्वंसो कोटि सूर्य समप्रभ सूताख्या हि कथासारम मम कर्ण रसायनम भक्ति ज्ञान विरागाप्तो विवेको वर्धते महान मायामो निराश्चो वैष्णवे कीर्ते कथम ये घोरे कले प्राप्ते जीवशासुरताम गतः क्लेशक्रांतस्तस्यैव शोधने किं परायणम शेषां यद्भवेत् श्रेयः पावनानां च पावनम कृष्ण प्राप्तिकरं शश्वत साधनम तद्वदाधुना। मन की बहुत अद्भुत जिज्ञासाएं थी।
आनंदित तो थे ही, आनंद जब हुआ तो अंदर के जितने भाव थे वो प्रकट हो गए। कहा प्रभु आपका दर्शन हुआ, अब हमारे मन में कुछ जिज्ञासा है, वो जानना चाहते हैं। क्या जानना चाहते हो? कहा प्रभु ये बताइए कि हम सभी मनुष्यों का जीवन प्रायः अज्ञान रूपी अंधकार से ढका हुआ है, तो उस अज्ञानता के अंधकार को दूर करने के लिए प्रकाश की आवश्यकता है महाराज, और प्रकाश का माध्यम आप हैं। प्रकाश का माध्यम हमारे सामने प्रत्यक्ष रूप से क्या होता है? सूर्य। सबसे बड़ा प्रकाश का माध्यम है सूर्य। तो आप तो कोटि सूर्य समप्रभ हैं, करोड़ों सूर्यों के समान प्रकाशवान हैं प्रभु। हमारे जीवन को भी इस अंधकार से दूर करके प्रकाश की ओर ले जाइए। यही गुरु का काम होता है। गुरु शब्द का मतलब ही होता है, गु शब्द अंधकारत्वात्, गु शब्द का मतलब है अंधकार और रू मतलब तन निरोधक। अंधकार का जो निरोध कर दे, अंधकार का जो विरोध करता है वो गुरु। अज्ञान का जो विरोध करके प्रकाश की ओर ले जाए, ज्ञान के मार्ग की ओर ले जाए, वो गुरु हैं। तो प्रभु हमारा जीवन भी अंधकार से भरा हुआ है, अब हमारे जीवन को प्रकाश का माध्यम प्रदान करिए। इस अंधकार को दूर करने के लिए कथा सारम आख्या है, कथा का सार सुनाने की कृपा करें। सारभूत कथा सुनाइएगा प्रभु, हम सार रूपी कथा सुनना चाहते हैं। कथाएं तो बहुत सुनी होंगी ना हमने आपने, पर इस बार कथा नहीं सुनना। इस बार हम कथा का सार सुनना चाहते हैं। स्थूल भाव से कथा हमने बहुत बार सुनी होगी, लेकिन इस बार हम सूक्ष्म रूप से कथा का प्रसंग सुनेंगे, सूक्ष्म भाव इस कथा में प्रकट करेंगे। क्योंकि यदि सूक्ष्म भाव से कथा का प्रसंग कभी जीवन में आ जाए, सूक्ष्म रूप से यदि कथा के स्वरूपों का हम प्रसंग अपने जीवन में सुन लें, तो धर्म क्या है स्पष्ट रूप से समझ में आ जाएगा, ज्ञान क्या है स्पष्ट रूप से हमारे जीवन में समझ में आएगा, रामचरितमानस क्या है ये जीवन में समझ में आ जाएगा, और श्रीमद् भागवत क्या है ये जीवन में हम बहुत सरल रूप में समझ सकते हैं। लेकिन उसके लिए सूक्ष्म रूप में श्रीमद् भागवत की कथा के प्रसंग को श्रवण करना आवश्यक है। स्थूल रूप में तो कथा हम जीवन में सुनते ही रहते हैं और सुनेंगे, लेकिन अब यहां पर हम सात दिन तक कथा के सूक्ष्म तत्वों पर प्रकाश डालने का प्रयास करेंगे। स्वामी जी महाराज की कृपा से जो भी श्रीमद् भागवत का सूक्ष्म स्वरूप हमारे जीवन में उपस्थित है, वही सब आपको भी जीवन में प्रदान करने की चेष्टा की जाएगी।
दो भावों से कथा सुनी जाती है, या तो ज्ञान तत्व या शरणागति तत्व। दोनों ही भावों से हम श्रीमद् भागवत में सूक्ष्म भावों को समझ पाएंगे। ज्ञान तत्व माने वेदांत, वेदांत का जो स्वरूप है, वेदांत स्वरूपों में श्रीमद् भागवत की कथा को सुने, थोड़ा कठिन है ये, या तो इस रूप में सुनिए या शरणागति के रूप में सुनिए। तो देखिए, वेदांत या ज्ञान तत्व को समझना तो जीवन में कठिन होता है, हर व्यक्ति नहीं समझ सकता। हम यहां से वर्णन भी करेंगे तो आपको ज्यादा कुछ समझ में नहीं आएगा। तो सबसे सरल तत्व है शरणागति का। शरणागति के स्वरूप में हम श्रीमद् भागवत के सरल भाव को अपने जीवन में समझने की चेष्टा करेंगे। बहुत सरल रूप में श्रीमद् भागवत की कथा को शरणागति के रूप में सुनिए। ये कथा शरणागति की है। श्रीमद् भागवत की कथा में शरणागति का भाव प्रकट होना चाहिए। शरणागति माने निस्साधन होकर के ईश्वर की शरणागति को प्राप्त कर दिया। पाहि नाथ कहि पाहि गोसाई, भूतल पड़्यो लकुट की नाई। भगवान के सामने लकुट के जैसे, लकड़ी के जैसे साधन मत कहना कि प्रभु मुझे ज्ञान है, कि मुझे कर्म का अभिमान है, कि मुझे भक्ति का भान है। इन सब भावों को छोड़ करके एक शरणागति का भाव यदि जीवन में आएगा तो श्रीमद् भागवत के कठिन से कठिन जो सूक्ष्म तत्व हैं वो बड़े सरल भाव से जीवन में आ जाएंगे। जैसे गंगा है ना, गंगा गंगोत्री से प्रकट हुई, लेकिन जैसे ही प्रकट हुई वैसे उसने अपने आप को छोड़ दिया, पकड़ा नहीं, छोड़ दिया। और जैसे ही छूटी तो शरणागति के लिए भाग पड़ी। ऐसे ही भगवान के सामने आकर के अपने आप को छोड़ देना है। भगवान को प्राप्त करके भगवान के सामने आने के बाद संसार को पकड़ के नहीं रखना, संसार को छोड़ना है। शायद ब्रह्मा को वैसे आनंद का अनुभव होता होगा जैसा आनंद शरणागति में। मनुष्य अपने जीवन में कितने स्थानों पर आनंद ढूंढने का प्रयास करता है। सुख, सुख को आनंद। मानव के जीवन का आनंद क्या है? हमारे शास्त्रों में स्पष्ट रूप से कहा जाता है कि कौन सा मनुष्य सुखी है? जिसके पास छह प्रकार के सुख हों, वो मनुष्यों में सबसे ज्यादा सुखी मनुष्य माना जाता है। जिसके पास ये छह सुख हों वो मनुष्यों में सबसे ज्यादा सुख सुखी माना जाता है।
पुत्र हो, पुत्र नहीं है तो वह व्यक्ति दुखी रहेगा जीवन में। पुत्र होना चाहिए, सुखी है। पुत्र होने के बाद अब पैसा भी चाहिए, पैसा होगा तो सुखी होगा। पुत्र है पर पैसा नहीं है तो क्या सुखी रहेगा वो? और यदि पैसा है और पुत्र नहीं है तो वो सुखी नहीं रह सकता। पुत्र भी हो और पैसा भी हो। तीसरी स्थिति प्रतिष्ठा भी हो, संसार में उसकी मान मर्यादा प्रतिष्ठा हो। नहीं तो खूब पुत्र भी है और प्रतिष्ठा, पैसा भी खूब है पर प्रतिष्ठा नहीं है तो वो व्यक्ति अपने जीवन में सुखी नहीं हो सकता। पुत्र भी हो, पैसा भी हो, प्रतिष्ठा भी हो, लेकिन शरीर रोगी हो तो सुखी नहीं रहेगा। शरीर का सुख भी चाहिए, पैसा भी चाहिए, पुत्र भी चाहिए, प्रतिष्ठा भी चाहिए, निरोगी भी होना चाहिए, पुत्री भी होनी चाहिए। पुत्री के बिना घर सुखी नहीं होता। यदि पुत्र ही पुत्र हैं तो माँ बाप को लगता है एक पुत्री की कमी उसको जीवन में हर बार उपस्थित होती है। पैसा, पुत्र, प्रतिष्ठा, निरोगी पुत्री और शरीर भी सकलांग होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि पुत्र है, प्रतिष्ठा है, पैसा है, आप पुत्री से भी युक्त हो और शरीर भी निरोगी है, लेकिन शरीर विकलांग है। स्वस्थ होना बात अलग है, विकलांग होना बात अलग है। सारा शरीर स्वस्थ है लेकिन एक अंग कुछ कम है तो वो व्यक्ति सुखी नहीं हो सकता। मनुष्य जीवन पूर्ण रूप से सुखी कब माना जाता है? जब ये छह चीजें एक साथ उसके जीवन में आ जाएं। पुत्र, पैसा, प्रतिष्ठा, पुत्री, निरोगी और सकलांग, ये छह चीजें एक साथ जीवन में आए तो मनुष्य सुखी है। लेकिन मनुष्यों में भी इन छह वस्तुओं को प्राप्त करने वाले मनुष्यों में भी हमारा शास्त्र कहता है कि सबसे ज्यादा सुखी कौन है? मनुष्यों में भी जो गंधर्व होते हैं वो, जैसे ये बैठे ना हमारे पांच, ये मनुष्यों में गंधर्व कहलाते हैं, जिनको संगीत का ज्ञान होता है। मनुष्यों में भी मनुष्य गंधर्व सुखी होते हैं, क्योंकि संगीत से अच्छा कोई साधन नहीं है ब्रह्म से तादात्म्य स्थापित करने का।
लेकिन ये भी सुखी कब हैं? जब ये स्टेज पे प्रोग्राम दे रहे हैं तब सुखी नहीं है। जब ये एकांत कक्ष में बैठ करके संगीत की साधना कर रहे हों तब। ये प्रदर्शन का संगीत है। जब स्वांते सुखाए, ये इसका अनुभव ये लोग शायद करते होंगे जब साधना करते होंगे, कि जब ये एकांत में बैठ करके अकेले संगीत सुर ताल लय की साधना करते होंगे तो शायद एक अद्भुत सुख की अनुभूति इनको प्राप्त होती होगी। हम सामान्य मनुष्यों से ज्यादा सुखी ये मनुष्य गंधर्व हैं। मनुष्य गंधर्वों में भी इनसे भी ज्यादा सुखी कौन है? इनसे भी ज्यादा सुखी होते हैं देव गंधर्व। जो इंद्र के यहां संगीत का कार्यक्रम करते होंगे ना, वो ज्यादा सुखी, ये थोड़ा उनसे कम है। देव गंधर्व ज्यादा सुखी, क्योंकि उनकी संगीत साधना बहुत परफेक्ट होगी, इसलिए वो ज्यादा सुखी होंगे। देव गंधर्वों में भी उतना सुख नहीं है जितना इंद्रादि देवताओं को सुख है। देव गंधर्वों से ज्यादा सुख इंद्र को है। इंद्र से भी ज्यादा सुख ब्रह्मा को है, और ब्रह्मा से भी ज्यादा सुख एक शरणागत भक्त को होता है। जो ईश्वर की शरणागति में आ गया वो ब्रह्मा से भी ज्यादा अपने जीवन में सुख का अनुभव करता है। तो ये श्रीमद् भागवत की कथा तो शरणागति की कथा है। इसको सूक्ष्म रूप से जीवन में श्रवण करना है तो बहुत ऊपर जाने की जरूरत नहीं होती, उड़ने की आवश्यकता नहीं है, गिरने की आवश्यकता है। यहां गिरना पड़ता है, ईश्वर के सामने उड़ना नहीं होता, ईश्वर के सामने गिरना होता है। भूतल पड़्यो लकुट की नाई। शरणागति का आनंद तो तब होगा। किसी एक सज्जन ने देखा कि आकाश में बड़े सुंदर सुंदर तारे चमक रहे हैं, उसको बड़ा अच्छा लगा कि तारे बड़े सुंदर हैं, मैं तारे तोड़ लूं। तो तारों की मन में कामना करके तारों को तोड़ने के लिए वो पहाड़ पर चढ़ा, पर्वत पर चढ़ा, हिमालय पर्वत की चोटी पर चढ़ गया। लेकिन जब हिमालय पर्वत की चोटी पर जाकर के देखा तो तारे तो उतनी ही दूरी पे हैं जितनी दूरी से मैंने भूमि से देखा था, ये तारे अभी भी उतनी दूरी पर हैं। इसका मतलब ये इनको प्राप्त करना मेरे लिए बहुत कठिन है और इनसे कोई सुख मिलने वाला नहीं है। तो उसने कहा ऊपर जाने से कोई फायदा नहीं, नीचे चलूं। नीचे उतरा, विशाल समुद्र देखा उसने।
सोचा समुद्र के अंदर बड़े सुंदर सुंदर रत्न होंगे, मोती निकाल करके लाऊं। तो मोती को पाने, तारों की कामना छूट गई, अब मोती को पाने की इच्छा की और समुद्र की गहराई पर चला गया। मोती तो मिले, लेकिन मोती को प्राप्त करते समय उसे प्यास लगी। अथाह जल राशि वाले समुद्र की एक बूंद भी उसकी प्यास को बुझा नहीं पाया। खारा होता है समुद्र का पानी, इतनी जल राशि है लेकिन इतना खारा जल है कि उसकी एक बूंद भी हमारी प्यास को नहीं बुझा सकती। उसने कहा ये समुद्र की गहराई भी ठीक नहीं है, जमीन पर ही चलूं, यही मेरे जीवन को श्रेष्ठ आनंद प्रदान करेगा। तो ना ज्ञान की ऊंचाइयों पर जाना, ना कर्म की गहराई पर जाना, भक्ति की सतह पर रहिए। शरणागति की स्थिति में भगवान के सामने अपने आप को निस्साधन करके छोड़ दीजिए। जीवन में एक श्रेष्ठ आनंद की अनुभूति हम प्राप्त कर सकेंगे। ये शरणागति का स्वरूप है। कहा महाराज, हमारे जीवन में जो अंधकार है उसको दूर करने के लिए कथा के सूक्ष्म तत्वों पर चर्चा कीजिए। कथा के सूक्ष्म विचार हमको बताइए, हम सुनना चाहते हैं। क्या सुनना चाहते हो प्रभु? बोले ऐसी कथा सुनाइए जो मम किरण रसायनम, हमारे कानों को रसायन के रूप में मिल जाए। जिस कथा को सुनकर के भक्ति ज्ञान वैराग्य मिल जाए वो कथा सुनाइएगा। जिस कथा को सुनकर के हमारे जीवन का मोह दूर हो जाए वो कथा सुनाइएगा। जिस कथा को सुनकर के जीवन में विवेक की प्राप्ति हो जाए वो कथा सुनाने की कृपा करें। प्रभु ऐसा कोई साधन बता दीजिए जिसके द्वारा कलयुग के दोष दूर हो जाएं। कलयुग है, जीव बहुत प्रकार के क्लेशों से भरा हुआ है, बहुत कष्ट है कलयुग में। शोधने किम परायणम, उन दोषों को शुद्ध करने का जो साधन हो वो बताने की कृपा करें। कल्याणकारी साधनों में जो सबसे श्रेष्ठ कल्याणकारी साधन हो वो बताइए। पावना नाम च पावनम, पवित्र करने वाले साधनों में जो शीघ्रातिशीघ्र जीव मात्र को पवित्र कर दे वो साधन बताने की कृपा करें। सबसे मुख्य बात आप ये बताइए, कृष्ण प्राप्ति करम शश्वत साधनम तद्वदाधुना। प्रभु भगवान कृष्ण की प्राप्ति का जो साधन हो वो बताने की कृपा करें। हमारा मुख्य उद्देश्य क्या है? कृष्ण प्राप्त कर लेना, कृष्ण तत्व को जान लेना। देखिए कृष्ण आकर के खड़े नहीं होंगे हमारे सामने, उतनी बड़ी साधना तो नहीं है हमारी। क्या आप सोचो कि बंशी बजाते भगवान सामने आके खड़े हो जाएं, तो उसकी अपेक्षा बहुत मुश्किल है, बहुत कठिन काम है। कृष्ण ना समझ में, कृष्ण ना आए कोई बात नहीं, लेकिन कृष्ण तत्व समझ में आ जाए ये बड़ी बात है। तो प्रभु सतयुग में भगवान कैसे मिलते थे ये नहीं देखना, त्रेता युग में भगवान कैसे मिले ये नहीं देखना, द्वापर में भगवान किसको कैसे मिला ये मत देखिएगा। आप ये बताने की कृपा करें कि इस कलयुग में भगवान कैसे मिलेंगे। आज के इस परिवेश में भगवान कृष्ण प्रसन्न हो जाएं शीघ्र, ऐसा साधन बताने की कृपा करें, क्योंकि संसार में और तो सब कुछ सुलभ है लेकिन यही दुर्लभ है। योगी दुर्लभम वैकुंठम, वैकुंठ माने भगवान नारायण का दर्शन बड़े बड़े योगियों को भी दुर्लभ है, बहुत कठिन है। लेकिन इसकी प्राप्ति का साधन भी बहुत सरल है। यद्यपि भगवान कठिन हैं लेकिन उनकी प्राप्ति का साधन बहुत सरल है। प्रेक्षति गुरु प्रीतः, बताया ना, बड़े सुलझे हुए महात्मा हैं, कुशल हैं। तो प्रश्न करता यदि कुशल होगा तो उत्तर देने वाले को बड़े सोच समझ के फिर बड़ी सुंदर व्याख्या करनी पड़ेगी। तो उन्होंने अपनी योग्यता का पहले ही परिचय दे दिया कि महाराज भगवान दुर्लभ हैं, लेकिन भगवान की प्राप्ति का साधन हमको मालूम है बड़ा सुलभ है। प्रेक्षति गुरु प्रीत, इच्छा हो जाए हमारी, भगवान को पाने की इच्छा हो जाए, ये बड़ा कठिन होता है। ग्लास में पानी सामने रखा हुआ है तो पानी ग्लास उठा करके पानी पी लेना कठिन नहीं है, लेकिन पानी कब पियोगे? जब प्यास लगेगी तब। बिना प्यास लगे पानी रखा रहेगा, आप नहीं पियोगे। तो ईश्वर को पा लेना सरल है, लेकिन ईश्वर को पाने की इच्छा होना यह कठिन है, बहुत कठिन काम है। तो यदि किसी जीव की इच्छा हो जाए और इच्छा होने बाद गुरु प्रीत, गुरु प्रसन्न हो जाए, हमारी इच्छा हो जाए और हमारे गुरुदेव प्रसन्न हो जाए, तो ईश्वर की प्राप्ति भी बहुत सरल हो जाती है। तो प्रभु कृपा करिए, हमें भी कोई ऐसा साधन बताइए। सूत जी प्रसन्न हो गए, तुम्हारे मन में बड़ी प्रीति है, इसलिए मैं तुम्हारे द्वारा पूछे हुए सारे प्रश्नों को बड़े सरल भाव से प्रकट करने की कोशिश करूंगा। सर्व सिद्धांत निष्पन्नम संसार भयनाशनम। अब मैं तुमको जो उपाख्यान सुनाऊंगा महात्माओं, जो कथा सुनाऊंगा, वो सारे सिद्धांतों का निचोड़ होगी। वेद, शास्त्र, धर्म, नीति, इन सब का जो निचोड़ रूपी कथा है वो मैं तुमको सुनाऊंगा। संसार भयनाशनम, जो कथा मैं सुनाऊंगा उस कथा को सुनकर के जीव संसार के भय से विमुक्त हो जाता है। गोपियां कहती हैं विरचिता भयम विष्णु धुर्यते चरण मीयूषाम संसतेर भयात। प्रभु आपके चरण कमलों का एक बार जिसने आश्रय प्राप्त कर लिया वो संसार के हर प्रकार के भय से विमुक्त हो जाता है, भय नहीं रहता कुछ।
भय से दूर करने वाली कथा मैं तुमको सुनाऊंगा। भक्ति योग वर्धनम यच्च कृष्ण संतोष हेतुकम। जो कथा मैं तुमको सुनाऊंगा वो भक्ति भी देगी, भक्ति को प्रदान करने वाली कथा होगी। कृष्ण संतोष हेतुकम, जिस कथा को सुन करके भगवान भी प्रसन्न हो जाएं, वो कथा मैं तुमको सुनाऊंगा। तदहम ते विधास्यामि सावधानतया शृणु। वही बात आई ना, सूत जी ने कहा कथा तो सुनाएंगे, लेकिन कथा सुनते समय सावधानी रखना। कथा सुनते समय सावधानी रखिएगा। ये हर बार हम कथा में सुनाते हैं। पिछली बार भी आपको बताया था कि जब कथा सुनने बैठिएगा तो सावधान होकर के कथा सुनिएगा। श्रोताओं को ज्यादा सावधानी, सावधानी के रूप भी आपको बताए थे। कथा के दो शत्रु होते हैं।